आओ कसम उठाए करना है प्रारा आओ कदम बढ़ाए करना है प्रारा आओ पढ़े पढ़ाए करना है प्रारा ज्यान की जोत जलाए करना है प्रारा जाओ में ज्यान पसारेंगे घरते पे सूर उतारेंगे आनी आये या तुपार इंमत ना हारेंगे आओ पढ़े पढ़ाए करना है प्रारा ज्यान की जोत जलाए करना है प्रारा इकतारा बोले इकतारा बोले प्रारा बेन जबाए करना हो करना है जबाए की जबाए करना है जांगे आधा से घास चासे चार आधा खासे चार तो , तो पूदी चार तो पी अच्छे वेसे तादा हो प्रारम नौचंकी टीब एक बार फिर आपका स्वागत करती है आप सब लोग नाटक देखने के लिए तयार है अच्छा नाटक से पहले एक गाना देखेंगे ठीक है तो अब प्रस्तुत है हमारे कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया गया एक रंग और रंग नाच आगरी से घागरों मंगार देर सिया मैं तु मिला दीखन जाओंगी आगरी से घागरों मंगार देर सिया मैं तु मिला दीखन जाओंगे आगरी से घागरों मंगार देर सिया मैं तु मिला देखन जाओंगे आगरी से घागरों मंगार देर सिया मैं तु मिला देखन जाओंगे आगरी से घागरों मंगार देर सिया मैं तु मिला देखन जाओंगे धन्यवाद शुक्रिया महरबानी आप लोग जिस तरह हमारे कलाकारों का होसला बढ़ा रहे हैं उनका साथ दे रहे हैं उसके लिए प्रारम टीब आपकी आभारी है हाँमारे इधे आपका मनुरंजन करना तो है ही सात ही आपको शिक्षय उर जागरत करना भी है मुझे उमीद है आपका ये फ्रेम हमारे कलाकारों पर यूही बना रहे हा बना रहे गा ना कर रहा हैं। आह्तुभोग आप लोह मैज चुह मित रहे हैं। नातक शुरू होने से पहले मैं आपको शुटो लस नाती हूं। एक बार एक अंग्रेज को एक ग्रमीन ना उसे नाखी पार करा रहा था। बीक्ष नदी में पहूंचकर आंग्रेज ने ग्रामी अपूंचा तुम्हे पथा है? बिल क्लेंजन कौन ये? तुम्हे पता है? फिव थैर न झे बडला ना बपया नहीं तो ऐंग्रेज ने कृमेर बॉल इड़ नहीं कृगांगार निक्रीज मृष्टा तो शांतर से लिग धर क्या मृष्ट दियर य सदूद जीन ड़ला । अपानी स control तुम्हारा पूरा ही जीवन बेकार गया अरी जे हुई ना बात हो गई ना अंग्रेज की टाइट है फिस यू सुसरे अंग्रेज हम गाउवालों को पता ना क्या समझे हैं हम गाउवाले तो सौसनार की और एक लुहार की करते हैं तो यह बिला डाना कौन है अरी होंगे कोई अमारीका पता है तो लीजे शुरू होता है आज का नाचक एक पगाओं एंबद पुर्था उसमें एक काठाना काम बद दूर वहां दिन भर करते खाते दोड़ा पाना करते करते काम वे अक्षर करते करते काम वे अक्षर गाते रहते ये गाना साथी हात बढ़ाना साथी हात बढ़ाना एक अकेला ठक जाएगा मिलकर बोज उठाना साथी हात बढ़ाना साथी हात बढ़ाना साथी रे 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 अले कम करने हो यह गाना इंघाले हो काम भी कलने है गाना भी गाले है अले मेला मैजा भुपिशे कटाने हो तुम लोग आने थो ठेकेदार को तुम सब की शिकैत कलओंगा अले बच्चू। आने गही kör1 ताढी कूशे काटूँगा मेले भी का शेलोंगा तुम आले पैसे नहीं काटूंगा तुम तो बहुत कूपसूलत हो ओल मैं हट बेशलम हट बेशलम इन मजदूरों का मुंशी था बहुत ही चालू जैसे जंगल में खतरनाक कोई भालू लेनो रात मजदूरों से ये अंथक काम कराता 400 रुपे महीना दे 500 पे अंगुठा लगवाता 500 पे अंगुठा लगवाता लेमान लाम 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 अले लाम अटा इसे है ये ले अगुटा लगा लामान लेवे या अगुटा लाम लाम लादिका जी मंसी जी पीसे तो देता मंसी जी पीसे में देता हूँ ले फुले है पूले मंसी जी अगुटा ले प्याली प्याली चूल लटे को और बहुत याद कर रहा है कहां थे इतने दिन है कल में सब ठीक है ना हाँ सब ठीक ठाक है तू सुना अले भाई या अपनी जिल्लिकी तो बड़ी मज़े से कट लही है तू तो कभी-कभी आजाया कल बता तू थन्दा पिएगा या गलम अरे भाई कुछ भी पी लूँगा तो ये तो बता तेरी ये मुझी गरी कैसी चल रही है अब भाई इच्वल की किलपा से साब ठीक चल नहीं है कमाई उभाई तो ठीक ठाक हो जाती है तेरी अवाई हाँ जब तक यह मजदूल है कमाई तो कला ही देते हैं मतलब अरे भाई जब तक है मजदूल भाई कॉन लोग सकता है गंगलाम की कमाई बैद मुझी मैं कुछ सम समझाता हूं समझाता हूं तुझे मैं देख लिए हमारी अज्ञानता का फाइदा उठाता है पर कैसे कैसे अनपड को तो सब पागल ही बनाएगे ना ऐसा है भाई गोबिन लाम कि मैं अपने ठेके दाल से हल मजदूल का पांचो लुपया महिना लेता हूं और गुठा भी पांचो पे लगवाता हूं और देता हूं उनको चाल सो लुपया और वो अनपल कुछी कुछी ले लेते हैं अपना तो फाइदा ही फाइदा है आम के आम और गुटलियों के दाम अब तू पता क्या मैं कोई भुरा काम करता हूं नहीं तू थोड़ी कोई गलत काम करता है अखेए पढ़ाय निखाय के इठाए का गॉने के pricing ने को आए अबनी को है weoda community करना अचरण के आइफ सुझे मुझे कुछ करना मुझे पड़ना और पढ़ना और चानू ओर ऊंकर सबर तो ने मन में पढ़ने की थाने इस तरह एक मज़ दूरने मन में पढ़ने की ठानी खतम कर्स के जिससे वह मुंशी की मन मानी मुंशी की मन मानी, मुंशी की मन मानी इस तरह एक मज़ दूरने मन में पढ़ने की ठानी दिन भर मेहनत करता वे रात को पढ़ने लगता एक दिन बड़ा बनने का वो सपना देखा करता सपनों में फिर एक दिन आई परियों की रानी इस तरह एक मज़गूर ने मन में पढ़ने की ठानी मन में पढ़ने की ठानी आ से अनार आ से अनार छोटी इसे अमली छोटी इसे इमली छोटे उन्थे उल्लू छोटे उसे उल्लू मसाथ उल्लू मतलब मुंसी गंगाराम दो और पांच पच्चेस दो और छे च्चबिस साथ में से एक गए ये भीचे और पांच में से तीन घटाए दो या से यग्य रा से राधिका आम लगाया अम्रूद लगाया नहीं अब बेर लगाया बाग लग गया है दर आया है दर ने अमर का बाग देखा उस मजदूर ने पढ़ना शुरू किया अधिकारों के लिए अपने लड़ना शुरू किया साथ साथ पढ़ने के मजदूर रोज कम पे आता देख राधिका को सोचता काश वो से शादी कर पाता अल राधिका सुन का है प्रस्तर करो का है बोल तुस्से बात करनी है का बात करनी है वो अधिका यू का हुए है अरे खास बात ना जाने अरे जब एक लड़की से बात करना चाहें और वो भी अकेले में है उसे खास बात करेंवे पेसल अपना कि अधिका का बागे जा रही है में कहीं भागू तुछ से मतलब तुछ से बात करनी है खास बात करनी है थोड़ी बताऊंगा अकेले में अकेले में कहीं तुझे भी मुझसे वहीं बात तो नहीं करनी जो एक लड़का एक लड़की से करें है यूँवी बात है राधिका फुट बेसला एक दिल तो जरूर करूँगा कि अले का आप अब हग ले आ अले कहां भाग लेके भागा कर छोड़ तो नहीं लगी मुंसे जी पहुत लगी है और दो रहा है पल वी ता मीटा कहां यहां और न जर तो कुछ नहीं आ रहा अरे यह अंदल की चोट है बाहर से नजल नहीं आवेगी पाहर स्रिफ चूति की चोट नाजराएगी मुझी का बक्चा क्या कहा लोज कि एक ले से मेले एक बात टूलूथ खास बात क्यों तो दबला क्यों गई वो का है मुंसी जी आज जो भी मुझसे मिले है खास बात ही करे है क्या अले ओल कॉल करना चाबे टेले से खास बात लुच्चा कितने मीठे है तेरे लब ए लादी का अरे गाली खा गाके तो मज़ा ही आगया कमीना कहिंका अले उनको तो आता है प्याल पे गुश्चा और हमें इनके गुश्चे प्याल आता है अब आगे भी तो बड़ो मुंसी जी तेले से बात कर लिए यहां नहीं यहां तो बहुत बी बेसरम वह क्यों लो यहां पर नहीं मुंसी जी खेल नी होला मेल होला है मेल मुंसी जी मैंने कुछ ना देखा बड़े बेचलम लोक है अले जाओ काम को लो बागो यहां से आपने देखा समझा मुझा जाना कितना विचित्र है यह कार खाना यहां पे है एक नार और उसके हैं सो बेमार आगे देखेंगे मिला किसे अनार और किसे को पढ़ गई है मार पर इसे पहले मैं एक बात बतलाती हूं एक पढ़ेलिक मजदूर से तुमको आज मिलाती हूं मैं तुमको आज मिलाती हूं जन गनमन हमारा राश्रगान है मुख्य समारू में इसका गान होता है जब राश्रगान गाया जाता है तो लोग सावधान मुत्रा में खड़े होते हैं सब गिंते थे कि साथ सारी कब आएगी रमन केता था बारी अपनी कब आएगी बारी अपनी तब आएगी आपनी तब आएगी अंगुठा लगा हली सिंग इदलाओ अले या लगा और का लगाएगा येले लादिका रुको हरी सिंग हम लुक साथ चलेंगे लमन आया मुंसी जी आया तू भी लगा लें अंगुठा यहां तो और क्या मेरे माते पर लगाएगा हां वहीं लगाऊंगा क्या ने ने कुछ नहीं आप रुपए दो ये लो पांच, दस, दस, बीस, पच्चिस, दो, दोसो, तीनसो, चार्सो चार्सो ये पैसे तो कम है मुंसी जी अले पूले है भईया पहले कभी तुझे कम दिये है मैंने ये तो सिरफ चार्सो पच्चीस रुपए हैं और अंगुठा अपने पांसो रुपए पर लगवाया है इसलिए मैं पूरे 500 रुपए लूँगा ना एक पैसा कम न एक जादा अरे भई जादा क्या कहले हो तुम पागल तो नहीं हो गये पागल तो तुम हमें बनाते हो मुंसी जी अब हमें सब पता चल चुका है अरे भाईया तुम्हें कैसे पता चला कि मैंने मुंसी जी अब मैं पढ़ना लिखना सीख गया हूँ अब तुम हम लोगों को और बेफकुफ नहीं बना सकते हो जानते हो प्रॉर सिक्सा के इंदर जाता हूँ मैं अब तुमारी बदमासी और नहीं चलेगी चलो जल्दी से बाकी मजदूर भाईयों के पूरे पैसे निकालो मुंसी को मारने से कुछ आँगा हूँ और फिर तुम कौन-कौन से मुंसी को मारोगा हमारे चारो तरफ ऐसे अनेको मुंसी अगर आपको मारना है तो अपनी अग्नता को मारों पढ़ो लिखो हुस्यार बनो और फिर कोई मुंसी तुम्हे पागल नहीं बना पाएगा जानते हो, हमारी सरकार ने जगा जगा प्रॉड सिक्सा केंदर खोल रखे हैं हाँ, वहाँ जाकर अपनी अग्यानिता दूर करो और एक बार अग्यानिता का अंधेरा दूर हुआ नहीं फिर देखना, तुम्हारी जिन्दगी में ग्यान का उजाला कैसे फैलता है इसलिए तुम सब आज मेरे साथ ये कसम लो कि हम सब आज ही से पढ़ना लिखना शुरू करेंगे लो भया, यह तुम पैसे रखन लो, सब को दे देना पूले है ना मुंसी जी पूले हैं अब तो मैं कहीं और जाके मुझी करूगा जहां कोई भी पला लिकाना हो भाग यहां से मुझी चल कि इस तरह मुझी की जोरी का हुआ कम तमाम रमन कुल से दोस्तों से मिला खाजिनाम मिला खाजिनाम है रमन हां राधिका बोल मुझे तुछ से कुछ खास पात करनी है खास पात मुझे से हां बोलना यहां नहीं यहां नहीं अकेले में का आप है और बोल आपका तुझे ना मालूम मालूम तो है लेकिन मैं तेरे मुझे सुनना चाहिए और में तो सहर की किसी पढ़ी लड़की से साधी करूण में सहर की लड़की से साधी करेंगी क्यों क्या खलाबी है मेरे में पड़ा लिखा हूँ सुन आ से अनार आ से आम एसे एपिल बी से बॉय इसका मतलब तुर सच में बसे साधी नहीं करेगा कर सकता हूँ लेकिन एक सरत है मेरे को तेरी सारी सरते मन्जूर है तो फिर तुझे पढ़ना लिखना सीखना पड़ेगा लेकिन में पड़ लिख कर का करूंगी अच्छा एक बात बता साधी के बात क्या हो बें मेरे को सरम आवे हैं अरो बता ना धे सारे बच्चे ना सिरफ एक या दो बच्चे ताकि हम उन्हें अराम से पाल पोस कर बढ़ा कर सकें यही सब तो पता चले हैं पढ़ाई होंगे ना एक या दो बच्चे हाँ और फिर हम उन्हें अराम से पाल पोस सकेंगे उन्हें हमारी तरह मजूरी ना करनी पड़ेगी पहले लिख कर वह बहुत बड़े अफसर बन सकेंगे अच्छा में भी पढ़ूंगी असे अनार आसे आम और अप तो देखा आपने कि शिक्षा किस तरह से इंसान के जीवन की दिशा बदल देती है उसे तरक्की की रहा पछला देती है हम सब चाहते हैं कि आपने जो शिक्षा का दीपक अपने घर में जलाया है उसका प्रकाश हर घर में फेले क्यों ना ग्यान का एक पेर ऐसा लगाया जाए जिसकी हमसाय के आंगर में भी चाया जाए तो पढ़ना तो आप लोगों ने शुरू कर दिया है अब जरह मुझे ये बताईए कि आप लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है भी तरह आप लोगों को अभी आगे और बहुत कुछ पढ़ना आप लोगों को अभी आगे और बहुत कुछ पढ़ना है हाँ साब पढ़ना तो चावे हैं पर पर एक दिक्कत है यही कि हम पढ़ें किससे मास्टर जी से पढ़ने में हम सबको सरम आवे है अब आप लोगों को साहिता पढ़ाएगी क्यों साहिता दीदी में तो क्या हुआ हमारा साक्षर्टा अभ्यान तो स्वैम से भी हरी सिंग्धी पढ़ाएगो मन्जूर है लेकिन एक बात हम आपको बताना चाहेंगे देखिए यह तो आप सब लोग जान ही चुके हैं कि प्रौर साक्षर्टा कारेकरम में शब्दों को पहचानना पढ़ना लिखना जोड़ना घटाना सब कुछ जरूरी होता है लेकिन ए अब्दूल्ला चाचा बहुत जल्दी यह बात आपकी समझ में आएगी दरसल क्या है कि प्रौर साक्षर्टा के पश्चाद इंसान को कार्यात्मक् साक्षर्टा प्राप्त करनी चाहिए जो की बहुत जरूरी है अब आप सब लोगे सोच रहे होंगे कि कार्यात्मक् साक्षर्टा को मतलब यह है कि इंसान जो कुछ पढ़ना लिखना सीख चुका है उसका अपने दैनिक जीवन में यानिकी रोजमर्रा के जिंदगी में इस्तमाल करना सीखे यह बात तो ठीक है जब तक पढ़ाय लिखाई का हम इस्तेमाल करना ने सीखेंगे तब तक उसका क अश्तमाल करना तो आना ही चीए सही माईने में देखा जाए तो कार्यात्मक साक्षर्टा प्राप्त करने से एक इंसान ना केवल अपने अधिकारों के बारे में जानता है बल्कि उन्हें प्राप्त करना भी सीखता है मेरा खयाल है हमारी बात है आप सब लोगों को अधिक शर्टा को प्राप्त करने का अब करता है अब दूला मेरा नाम है यह क्या लिखा है कि ला लिड़ा वे तो मेरा ही नाम है तकीड़ा नहीं शकीला बुल्व शाव शकीला शावज शकीला भावी बैठो एक चीनी का डबा उस तरफ से दूसरे नमबर में है और वही चीनी का डबा इस तरफ से तीसरे नमबर पर है तो बताओ कितने हो गए पांच बलत चार वो कैसे? इस तरफ से तीसरे नमबर पर और इस तरफ से दूसरे नमबर पर तो बताओ कितने होगे? चार अब तही है अब तो बताओ कितने होगे?